Hello students, NCERT physics class twelfth में आप सभी का स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक है प्रतिरोधों का समांतर संयोजन, और इसके पहले हम लोग पढ़ चुके हैं प्रतिरोधों का श्रेणी संयोजन। दोनों ही परीक्षा की दृष्टि से काफ़ी इम्पोर्टेंट है, तो इन्हें ध्यान से देखना है। इससे संबंधित जो प्रश्न परीक्षा में पूछा जाता है वो इसी तरीके से है, प्रतिरोधों के समांतर संयोजन का व्यंजक व्युत्पन्न कीजिए। तो सबसे पहले हम प्रतिरोधों को समांतर क्रम में जोड़ लेते हैं, जैसा कि मैंने इसके जस्ट पहले वाले वीडियो में आपको बताया भी था। तो सबसे पहले हम ये तीनों प्रतिरोध समांतर क्रम में हमने लगाए हुए हैं, जिसे हम R1, R2 और R3 नाम दे देते हैं। अब ये तीनों समांतर क्रम में हैं। अब इसके बाद आपको इन तीनों को दो बिंदुओं से जोड़ देना है, जैसे A और B। इस तरीके से हमने दो बिंदु लिए। अब इसको भी इससे जोड़ देना है, इसको भी और इसको भी। इसी तरीके से यहाँ भी पॉइंट बी से जोड़ देते हैं, इस तरीके से। इसके बाद हम ए और बी दोनों में यहाँ से तार लगा देते हैं, ताकि हम यहाँ से इलेक्ट्रिक करंट भेज सकें। यहाँ पे बैटरी लगा दी, सॉरी छोटा एक बड़ा चिन्ह रहता है या बड़ी लाइन और एक छोटी लाइन। यहाँ पे कुंजी और इससे हम ऐड कर देते हैं। यहाँ पे बैटरी के लिए बी संकेत दे देते हैं और कुंजी के लिए के संकेत यहाँ पे दे देते हैं। ये प्लस हो गया, ये माइनस पोर्शन हो गया, तो इलेक्ट्रिक करंट प्लस से माइनस की ओर आई इस तरीके से आएगी। तो ये सेटअप हमने बना लिया। अब बात करते हैं विभवांतर की। R1 का जो विभवांतर होगा वो होगा V1। यहाँ पे चूँकि हम V1, V2, V3 नहीं लेंगे, ऐसा इसलिए है क्योंकि यहाँ पे दो बिंदु आपको दिख रहे होंगे। तो यहाँ पे R1, R2 और R3 तीनों का कनेक्शन दो टर्मिनल A और B से है, इसलिए इन तीनों का जो कॉमन वोल्टेज रहेगा वो V मान लेते हैं। तो यहाँ पे V सबका वोल्टेज है, क्योंकि विभव का अंतर A और B के बीच में समान रहेगा, तो वो R1 के लिए भी वही रहेगा जो R2 के लिए है और वही रहेगा R3 के लिए। तो इसलिए हम इसको V जो वोल्टेज है वो सबके लिए एक सा रहेगा। लेकिन धारा की बात करें तो धारा यहाँ से आई बहती है। इस पॉइंट पे जैसे ही धारा पहुँचती है तो यहाँ पे तीन रास्ते हैं। देखिए आप देख सकते हैं तीन रास्ते हैं। तो R1 के लिए अलग धारा जाएगी, तीन रास्ते हैं चूँकि, तो ये जो आई धारा है ये तीन भागों में बट जाएगी इस तरीके से। तो पहला भाग हम मान लेते हैं I1, दूसरा भाग I2 और ये जो तीसरा भाग है इसे हम मान लेते हैं I three. तो अब आप यहाँ पे देख लेंगे जो आई धारा थी यहाँ पे तीन रास्ते थे, तो ये तीनों रास्तों से बट गई I one, I two, I three. इस तरीके से ये पहुँच के वापस से यहाँ पे आई बन जाएगी और यहाँ से सीधी आई आ जाएगी। तो यहाँ पे इस चित्र में क्या अलग से है, तो यहाँ से पहला जो चित्र था जो श्रेणी क्रम में था, आप ध्यान कीजिए थोड़ा सा, यहाँ पे मैं आपको याद दिलाने की कोशिश करता हूँ। जो श्रेणी क्रम वाला चित्र था उसमें विभवांतर सबके अलग-अलग थे। आर वन का विभवांतर वी वन था, are to का we to और आर थ्री का we three. लेकिन यहाँ पे जब हम समांतर क्रम में प्रतिरोधों को जोड़ रहे हैं तो विभवांतर कैसा है, सभी का समान है। क्यों है? क्योंकि यहाँ पे दो बिंदुओं के बीच में विभव का जो अंतर रहेगा वो समान रहेगा। लेकिन यहाँ पे आप एक बात देख रहे होंगे कि श्रेणी क्रम में धारा आई ही रहती थी, लेकिन समांतर क्रम में धारा I one, I to और I three में बट जाती है। तो यही इस चित्र की विशेषता है और जो चीज़ बट रही है उसी के अनुसार हम करेंगे। आइए देखते हैं। सबसे पहले तो हम इस चित्र के बारे में लिख लेते हैं कि हमें इसके बारे में जो इन्फॉर्मेशन है उसके बारे में लिखेंगे। जैसे चित्रानुसार तीन प्रतिरोध आर वन, are to और आर थ्री समांतर क्रम में जोड़े गए हैं। तो इस तरीके से हम लिख सकते हैं चित्रानुसार तीन प्रतिरोध, जैसा कि आप देख पा रहे हैं आर वन, are to और आर थ्री समांतर क्रम में जोड़े गए हैं। अब जिनके एक सिरे का संबंध ए से और दूसरे सिरे का संबंध बी से किया गया है, तो ये भी हम लिख लेते हैं इस तरीके से। इनके एक सिरे का संबंध ए तथा दूसरे सिरे का संबंध बी से किया गया है। ये देखिए, अब ये जो सिरे हैं इनका संबंध बैटरी से करने पर इसमें आई धारा प्रवाहित होने लगती है, तो ये हम लिख देते हैं। दोनों सिरों का संबंध बैटरी से करने पर परिपथ में आई धारा प्रवाहित होने लगती है। तो इसी तरीके से हमने लिखा दोनों सिरों का संबंध बैटरी बी से करने पर परिपथ में आई धारा बहती है। लेकिन ये जो आई धारा बहती है इसके तीन हिस्से हैं, I one, I two, I three. तो टोटल जो धारा है यहाँ पे हम लिख सकते हैं कुल धारा, इसे हम आई से दर्शा देते हैं, वो किसके बराबर होगी, तो टोटल जो धारा है इन तीनों के योग के बराबर होगी, यानी कि I one plus I two plus I three, इस तरीके से। तो ये परिणामी धारा भी बोल सकते हैं इसको, और इसको हम समीकरण एक बना देते हैं।
अब जैसे कि श्रेणी क्रम और समांतर क्रम वाले जो व्यंजक होते हैं, इनको करने की ट्रिक है कि जो अलग-अलग है, यानी कि जो भिन्न-भिन्न तरीके से दिए गए हैं उसी को निकालिए। यहाँ पे अलग-अलग क्या है, तो विभवांतर तो तीनों का समान है, लेकिन धारा जो है वो अलग-अलग है। तो जो चीज़ अलग-अलग है उसी को स्टार्ट करते हैं। जैसे पहले प्रतिरोध पर धारा या पहले प्रतिरोध के लिए धारा, या हम ऐसा भी लिख सकते हैं कि प्रतिरोध R1 से प्रवाहित होने वाली धारा। तो चलिए लिखते हैं। यहाँ पे हम लिखेंगे प्रतिरोध R1 से बहने वाली धारा I1 है और इसके बराबर में क्या होगा, तो जैसा आप जानते हैं कि ओम का जो नियम है वो है V समानुपाती I। तो V बराबर क्या होगा, आर आई। तो I का मान क्या होगा, V upon R, V upon R बराबर I। तो वन के लिए क्या हो जाएगा, यहाँ पे I one हो जाएगा, लेकिन विभव तो चित्र में देखा जाए तो समान ही है। आप देख सकते हैं कि विभव बदला नहीं है क्योंकि दो पॉइंट के बीच में विभव बराबर रहेगा। तो यहाँ पे जो विभव है उसको हम V one, V two, V three नहीं लिख सकते, तो V लिखेंगे। नीचे R है, R को हम आर वन लिख सकते हैं। तो I one की जगह पर हम क्या लिख सकते हैं, V upon are one. तो यहाँ पे हम लिख देते हैं V upon are one. इसी प्रकार लिखेंगे प्रतिरोध are to से बहने वाली धारा, और इसे हम बोलेंगे आई टू बराबर V upon are to. इसी पैटर्न पे लिख देना है। इसी तरीके से प्रतिरोध आर थ्री से बहने वाली धारा, और इसे हम नाम दे देंगे R three, V upon R three, sorry I three, और यहाँ पे V upon are three. अब यदि I बराबर क्या हो, I बराबर V upon are होगा, यहाँ से ओम के नियम से V बराबर आर आई, तो V upon are बराबर क्या होगा, I, या I बराबर V upon are, ये तो होगा। तो समीकरण एक से, तो समीकरण एक से, समीकरण एक क्या है देखिए आप, I बराबर I one plus I two plus I three, तो यही हम यहाँ पे लिख देंगे, I बराबर I one plus I two plus I three. I की जगह पर क्या लिखेंगे, V upon are. चलिए लिख देते हैं, I one की जगह पर V upon are one, आप यहाँ से देख सकते हैं V upon R one. I two की जगह पर क्या लिख सकते हैं, V upon R two and I three यानी V upon are three.
तो आगे बढ़ते हैं, we upon are बराबर भी यहाँ से उभयनिष्ठ आ जाएगा क्योंकि तीनों में है कॉमन, तो एक upon R one, one upon R two और वन अपॉन आर थ्री, इसको लिख देंगे। वी से भी कैंसिल, तो मिलेगा एक बटे आर बराबर एक बटे आर वन प्लस एक बटे are two plus एक बटे आर थ्री, और यही प्रतिरोधों के समांतर संयोजन का व्यंजक है। तो जब हमें प्रतिरोध कम चाहिए होता है तो हम अरेंजमेंट करते हैं समांतर क्रम वाला, इसे पार्श्व क्रम भी बोलते हैं। तो आप नीचे लिखेंगे यही प्रतिरोधों के समांतर संयोजन का व्यंजक है और इस तरीके से ये सॉल्व हो जाएगा। आइए इसका स्क्रीनशॉट ले लेते हैं। आशा करता हूँ कि आप लोगों को ये समझ में आ गया होगा। और इसी तरीके के वीडियोस देखने के लिए आप Free Online coaching की प्लेलिस्ट पर जाकर वहां से क्रम अनुसार अध्ययन कर सकते हैं। Thank you.